हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल फिजिक्स क्लासेस में। आज हम एक बायोलॉजी का टॉपिक देखने वाले हैं जिसका नाम है स्वयंपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण। स्वयंपोषी पोषण का मतलब है autotrophic mode of nutrition, autotrophic autotrophic mode of nutrition, और इसको बोलते हैं heterotrophic mode of nutrition. क्या होता है दोनों, देखिए। उससे पहले हमें दो चीज़ें पढ़नी होगी, एक कार्बनिक और एक अकार्बनिक। जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं और अकार्बनिक, ऐसे पदार्थ जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन एक साथ आ जाए उसको बोलते हैं कार्बनिक पदार्थ। क्या बोलते हैं? कार्बनिक पदार्थ। जैसे C six H twelve O six, C बारह एच बाईस ओ ग्यारह, और ऐसे पदार्थ जो कार्बन और हाइड्रोजन साथ नहीं आते उसको बोलते हैं अकार्बनिक। क्या बोलते हैं? अकार्बनिक। जैसे आपका एच टू ओ, जैसे आपका सी ओ टू। तो क्या होता है जो स्वयं पोषी पोषण, स्वयं का मतलब खुद, पोषी का मतलब पोषण करने, तो ऐसे जीव या ऐसे पेड़ पौधे जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा सरल कार्बनिक, सरल अकार्बनिक से जटिल कार्बनिक पदार्थों का निर्माण करके अपना स्वयं पोषण करते हैं, स्वयं पोषी जीव कहलाते हैं। मतलब जो आपके हरे पेड़ पौधे होते हैं वो हरे पेड़ पौधे सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और पानी से अभिक्रिया करके, ये क्या है दोनों अकार्बनिक पदार्थ। कैसे हैं? अकार्बनिक। इनसे अभिक्रिया करके ग्लूकोज बनाता है, और ग्लूकोज कैसा होता है? कार्बनिक। तो जो स्वयं पोषी पोषण होते हैं वो अकार्बनिक से कैसा भोजन बनाते हैं? कार्बनिक। अकार्बनिक से कैसा बनाते हैं? कार्बनिक। क्योंकि कार्बन प्रकृति में हमारी पाए जाने वाला सबसे ज़्यादा खाद्य पदार्थों में पाए जाने वाला तत्व होता है, ठीक है। तो कार्बन के यौगिक सबसे ज़्यादा होते हैं। तो हरे पेड़ पौधे और युगलिना, क्या? हरे पेड़ पौधे और युगलिना, हरे पेड़ पौधे और युगलिना एग्जाम्पल होता है हमारा किसका? एग्जाम्पल होता है हमारा स्वपोषी पोषण। उसके बाद विषमपोषी पोषण क्या होता है? विषमपोषी पोषण ऐसा पोषण होता है वे जीव जो कार्बनिक पदार्थ और ऊर्जा को अपने भोज्य पदार्थ के रूप में अन्य जंतु या मृत पौधों या जंतुओं से ग्रहण करते हैं, विषमपोषी जीव कहलाते हैं। विषमपोषी जीव किससे भोजन लेंगे? स्वयंपोषी से। किससे लेंगे? स्वयंपोषी से। जैसे कि हम, हमारे अंदर जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है वो होता है हेटेरोट्रोपिक। कौन सा होता है? हेटेरोट्रोपिक। तो स्वयंपोषी जो वो अपना भोजन स्वयं बनाएंगे और विषमपोषी में वो स्वयं पोषी पर निर्भर रहेंगे। हम पेड़ पौधों पर क्या रहते हैं? निर्भर रहते हैं। पेड़ पौधों पर क्या रहते हैं हम? निर्भर। उसके बाद इसमें डिफरेंस देखेंगे, जैसे इसका एग्जाम्पल है युगलिना को छोड़कर सभी जंतु, जितने भी जंतु होते हैं जैसे कि हम, वो सब क्या है? विषमपोषी। उसके बाद आपका एग्जाम्पल होता है अमरबेल।
अमरबेल भी किसका एग्जाम्पल है? विषमपोषी पोषण का। उसके बाद आपका उदाहरण है जीवाणु। जीवाणु भी विषमपोषी पोषण का क्या है? उदाहरण है। और एक एग्जाम्पल है आपका कवक। कवक यानी कि फंजाई। जो फंजाई होता है आपका किसका एग्जाम्पल है? विषमपोषी पोषण का। आइए और अंतर देखते कुछ और अंतर देखते हैं स्वयंपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण में। क्या होता है? नंबर वन, यह पोषण हरे पौधों में पाया जाता है। अभी हमने देखा कि जो स्वयंपोषी पोषण है कौन करते हैं? हरे पेड़ पौधे और युगलिना। और विषमपोषी पोषण, यह पोषण कीटों तथा जंतुओं में पाया जाता है। जो कीट होते हैं, इंसेक्ट्स होते हैं और एनिमल्स, उनमें पाया जाता है विषमपोषी पोषण। हमें भी कौन सा पोषण पाया जाएगा? विषमपोषी पोषण। आगे जाकर आप पढ़ेंगे विषमपोषी पोषण भी तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? तीन। एक प्राणी संभोजी, प्राणी संभोजी पोषण, एक परजीवी पोषण और एक मृतोपजीवी पोषण। क्या होता है? मृतोपजीवी पोषण। तीनों को बता देता हूँ। ऐसा पोषण जिसमें एक वेल डिफाइंड सिस्टम होगा जो जटिल से सरल में कन्वर्ट कर देगा खाद्य पदार्थों को, उसमें पाया जाएगा कौन सा? विषमपोषी के साथ साथ कौन सा पाया जाएगा? प्राणी संभोजी। जैसे कि हम, हमारे अंदर पाचन के लिए एक अलग सिस्टम है, तो हमारा जो पोषण होगा वो विषम प्राणी संभोजी पोषण है। विषमपोषी में भी कौन सा पोषण है? प्राणी संभोजी। उसके बाद परजीवी और मृतोपजीवी दोनों जो होते हैं वो जीव जंतु या मरे हुए जंतुओं से भोजन प्राप्त करते हैं, अपना भोजन अपना पोषण प्राप्त करते हैं। लेकिन ये जो मृतोपजीवी होते हैं ये तब प्राप्त करते हैं जब वो, वो जीव मर गया हो। जैसे आपने देखा होगा कि जो अगर कोई गाय भैंस या कुछ भी जानवर मर जाता है तो उनके ऊपर छोटे-छोटे कीड़े हो जाते हैं। और परजीवी में क्या होता है, वो मारे बिना ही दूसरे जीव पर जाकर उनसे क्या करते हैं, भोजन को ग्रहण करते हैं। उसके बाद नंबर टू, इस पोषण में कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल से कार्बनिक पदार्थों का निर्माण होता है। कैसे होता है? जैसे आपने देखा कि कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगी वायुमंडल से पेड़ पौधों को और जड़ से मिलेगी H two O. Chlorophyll, chlorophyll present होता है पत्तियों में। किसकी? हरे पेड़ पौधों की पत्तियों में क्या प्रेजेंट होता है? क्लोरोफिल। और सूर्य का प्रकाश दिन में, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ये क्या काम करते हैं? Glucose C six H twelve O six और कौन सी गैस निकालते हैं? ऑक्सीजन। क्या निकालते हैं? ऑक्सीजन। तो इस तरह से आप देखेंगे कि आपके पास ये जो कार्बन डाइऑक्साइड और एच टू ओ है, अभी मैंने बताया ये कैसे होते हैं? अकार्बनिक। कैसे होते हैं? अकार्बनिक।
कैसे होते हैं? अकार्बनिक पदार्थ। और क्या बन गया यहाँ पर आप देखोगे ये कैसा पदार्थ है? कार्बनिक। सिंपलेस्ट फॉर्म है फूड की ग्लूकोज, तो ये कार्बनिक पदार्थ होता है। तो इस तरह से जो स्वपोषी पोषण होता है उसमें जो पेड़ पेड़ पौधे होते हैं वो अकार्बनिक यानी कार्बन डाइऑक्साइड और जल से किसका निर्माण करते हैं? कार्बनिक पदार्थों का। जबकि विषमपोषी पोषण में जंतु अपने भोजन हेतु पौधों एवं शाकाहारी प्राणियों पर निर्भर करते हैं। जो जंतु होते हैं भोजन के लिए किस पर निर्भर करते हैं? स्वपोषी पोषण पर। तीसरा, पौधे प्रकाश संश्लेषण में पर्णहरित यानी कि क्लोरोफिल तथा सूर्य के प्रकाश का प्रयोग करते हैं। अभी मैंने आपको बताया क्लोरोफिल और किसका? सूर्य के प्रकाश का। और विषमपोषी पोषण में भोजन का निर्माण नहीं होता। अब आप कहोगे कि हम तो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, किचन में जाते हैं, मम्मी बनाती है हमारी। नहीं, ऐसा नहीं है। जो कच्चा रॉ मटेरियल है वो कहाँ से आता है? वो आता है स्वपोषी जीव से, पेड़ पौधों से। तो इस तरह से पेड़ पौधे अकार्बनिक पदार्थ से कार्बनिक पदार्थ बनाएंगे और उसका उपयोग करते हैं विषम पोषी। फोर्थ, क्या अंतर होता है? पौधों को भोजन के निर्माण के लिए अकार्बनिक पदार्थों की आवश्यकता होती है। कार्बन डाइऑक्साइड और एच टू ओ की आवश्यकता होगी किसको? पेड़ पौधों को। जबकि जंतुओं को अपने भोजन हेतु कार्बनिक पदार्थों की आवश्यकता होती है। देखिए कितना अच्छा बैलेंस है इस प्रकृति के अंदर कि मनुष्य जो होता है उसको ज़रूरत होती है कार्बनिक पदार्थों की, और जो पेड़ पौधे होते हैं भोजन बनाने के लिए उसको ज़रूरत होती है अकार्बनिक पदार्थों की। अगर दोनों को एक ही पदार्थ की ज़रूरत होती है तो कहाँ से आता है इतना पदार्थ, कौन बनाता भोजन? तो जो पेड़ पौधे होते हैं वो अकार्बनिक पदार्थ की आवश्यकता होती है, कार्बनिक में कन्वर्ट कर देता है, और जो हम होते हैं उस कार्बनिक पदार्थों को खा लेते हैं। तो इस तरह से डिफरेंस होता है ये किस किस में, स्वपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण में। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपका कोई भी टॉपिक है जो आप समझना चाहते हैं तो आप मुझे भेज सकते हैं, मैं उस टॉपिक पर आपको वीडियो बना दूंगा। ठीक है, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने सभी दोस्तों में इस वीडियो को शेयर भी कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ।